Hello students, once again you are welcome in my channel Study Time by Rajesh Sharma. I am Rajesh Sharma and you are watching my channel Study Time by Rajesh Sharma. आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे कक्षा बारह की अंग्रेजी की बुक flamingo का six chapter poets and pancakes. और यहाँ मैं लेकर के आया हूँ आपको इस चैप्टर का थर्ड पार्ट। और यहाँ पर भी हम अंग्रेजी से हिंदी में ट्रांसलेशन करेंगे और जो भी आपके डिफ़िकल्ट वर्ड्स आएंगे उनकी भी यहाँ पर हम हिंदी मीनिंग्स देखेंगे। यदि आप मेरे चैनल पर एकदम नए व्यूअर हैं और यदि आपने मेरे लास्ट वीडियो नहीं देखे हैं तो Subscribe कर लें मेरा चैनल और वहाँ जा कर के फिर आप मेरे सारे अब तक के वीडियो देख सकते हैं। एक चीज़ ये कि कमेंट बॉक्स में आप अपने बहुमूल्य विचार ज़रूर रजिस्टर करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स को। तो आइए शुरू करते हैं, let's begin. You saw Subbu always with the boss. तुम हमेशा सुब्बू को बॉस के साथ देखते थे। But in the attendance rolls, लेकिन अटेंडेंस रोल्स के अंदर, कहने का मतलब जो उपस्थिति पत्रक होते हैं उसमें he was grouped under a department called the story department. Subbu को जो है स्टोरी डिपार्टमेंट नाम का जो डिपार्टमेंट था, यानी कहानी विभाग का जो एक विभाग था, उसमें इसको रखा गया था। कॉम्प्राइजिंग, शामिल करते हुए, कॉम्प्राइजिंग का मतलब शामिल करते हुए, ए लायर, एक वकील के रूप में, and an assembly of writers and poets. और इसके साथ में बहुत सारे राइटर्स भी थे और POETS भी थे। कहने का मतलब लेखक और कवि भी उस स्टोरी डिपार्टमेंट के अंदर कॉम्प्राइजिंग थे, मतलब शामिल थे। The lawyer was also officially known as the legal adviser. Lawyer को यानी वकील को, आल्सो यानी भी, ऑफिशियली, ऑफिशियली यानी अधिकृत रूप से, नॉन जाना जाता है, एज द लीगल एडवाइज़र यानी लीगल एडवाइज़र के रूप में। लीगल एडवाइज़र का अर्थ होता है कानूनी सलाहकार, जो कानून से संबंधित सलाह देता है उसे, उसे हम कहते हैं legal adviser. But everybody refer to him as the opposite, लेकिन प्रत्येक व्यक्ति उसके बारे में भिन्न तरीके से सोचता था। एन एक्सट्रीमली टैलेंटेड एक्ट्रेस, एक अत्यधिक प्रतिभाशाली अभिनेत्री, एक्ट्रेस अभिनेत्री, टैलेंटेड यानी प्रतिभाशाली, एक्सट्रीमली यानी अत्यधिक, who was also extremely temperamental, जो बहुत ज़्यादा टेम्परामेंटल भी थी। टेम्परामेंटल का मतलब होता है तुनक मिजाज, जिसे बात बात पे गुस्सा आ जाता है, तो उसे कहते हैं हम temperamental. Once blew over on the sets, एक बार ये अभिनेत्री जब शायद फिल्म की शूटिंग हो रही थी तो वो सेट पर, कहने का मतलब मंच पर एकदम गुस्से से उबल पड़ी, यानी उसे किसी बात पर गुस्सा आ गया। वाइल एवरीवन स्टूड स्टंट, और जब उस अभिनेत्री को गुस्सा आया तो जब सेट पर खड़े हुए बाकी के जितने लोग थे वो स्टंड रह गए, यानी भौचक्के रह गए। उस वक्त the lawyer quietly switched on the recording equipment, उसी वक्त लायर ने यानी उस वकील ने क्वाइटली यानी चुपचाप, स्विच्ड ऑन, स्विच्ड ऑन का मतलब चालू कर दिया, द रिकॉर्डिंग इक्विपमेंट यानी आवाज़ रिकॉर्ड करने वाले उपकरण को। व्हेन द एक्ट्रेस पास्ड, और जब बोलते बोलते वो अभिनेत्री पास हुई, पास का मतलब होता है रुकना, यानी जब वो बोलते बोलते थोड़ा रुकी, फॉर ब्रेथ सांस लेने के लिए, फॉर ब्रेथ, ब्रेथ का मतलब सांस लेना, तो the lawyer said to her, उस वक्त वकील ने उससे कहा, उस अभिनेत्री से कहा, वन मिनट प्लीज़, कृपया एक मिनट रुकिए, and played back the recording, और उसी वक्त उस वकील ने वो जो उसकी आवाज़ रिकॉर्ड की थी उसको दोबारा से चालू कर दिया, रिकॉर्ड को चालू कर दिया उसने। There was nothing incriminating और अनमेंशनेबली फाउल। अब जब वो रिकॉर्डिंग में उसकी आवाज़ सुनाई दी तो उस आवाज़ के अंदर कोई भी इनक्रिमिनेटिंग और अनमेंशनेबली फाउल बात नहीं थी, यानी कोई भी दोषारोपण करने वाली या जिसका वर्णन किया जा सके ऐसी कोई फाउल चीज़ें नहीं थी, कोई आरोप नहीं थे अबाउट द एक्ट्रेसेस टिरेड। टिरेड का मतलब होता है गुस्से में दिया हुआ भाषण, यानी उस गुस्से में दिया हुआ जो अभिनेत्री का भाषण था उसमें ऐसी कोई, अ, जो है दोष लगाने वाली बातें नहीं थी अगेंस्ट द प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर के खिलाफ, यानी फिल्म निर्माता के खिलाफ। But when she heard her voice again through the sound equipment, लेकिन जब उस अभिनेत्री ने अपनी आवाज़ को उस, अ, आवाज़ रिकॉर्ड करने वाले यंत्र से दोबारा सुना, हियर का मतलब होता है सुनना, तो शी वाज स्टक डम्ब, तो वो उसकी बोलती बंद हो गई। स्टक डम यानी कहने का मतलब उसका अचानक से बोलना बंद हो गया, वो चुपचाप खड़ी रह गई। A girl from the countryside, she hadn't gone through all the stages of worldly experience.
तो एक गर्ल, एक लड़की जो एक कंट्री साइड से आई थी, कहने का मतलब एक गांव से आई थी, कंट्री साइड का मतलब होता है गांव। She hadn't gone through all the stages of worldly experience. Worldly experience का मतलब होता है सांसारिक अनुभव। हालांकि वो गांव से आई थी, सीधे ही एक्टरनी बन गई और उसको अभी कोई दुनियादारी की समझ नहीं थी। That generally precede a position of importance, और इतनी जो है ऊंचाई पर पहुंच गई, जहां पहुंचने के लिए, जहां प्रेसीड होने के लिए, उस पोजीशन पर पहुंचने के लिए, आ, उस इम्पोर्टेंस वाली पोजीशन पर पहुंचने के लिए, यानी उस महत्वपूर्ण स्थिति पर पहुंचने के लिए, एंड सोफिस्टिकेशन और दुनियादारी समझने के लिए, that she had found herself catapulted into, यानी उस तक पहुंचने के लिए, उस पद तक, उस ऊंचाई तक पहुंचने के लिए बहुत दुनियादारी की समझ होना ज़रूरी है, आ, बहुत सारे अनुभवों की ज़रूरत होती है। वो अभिनेत्री अपने, आ, जो है टैलेंट के कारण अचानक से उस ऊंचाई तक चढ़ गई थी, कैटापुलेट हो गई, मतलब चढ़ गई या उस ऊंचाई तक पहुंच गई। She never quite recovered from the terror she felt that day. लेकिन जब उसने उस आवाज़ को सुना अपनी को, तो शायद उसने इतनी शर्मिंदगी महसूस की होगी या उसके मन में इतना टेरर पैदा हो गया, इतना भय पैदा हो गया कि उस भय से वो फिर, अ, दोबारा कभी मुक्त नहीं हो सकी, हो सकी, यानी दोबारा से उस भय से उसे छुटकारा नहीं मिला जो भय उसने उस दिन महसूस किया था। That was the end of a brief and brilliant acting career. और यही तो इस तरह, अ, जो है एंड हो गया, यानी अंत हो गया, ए ब्रीफ एक संक्षिप्त and a brilliant acting career, एक चमकदार, अ, जो है एक्टिंग कैरियर का, यानी उस अभिनेत्री के अभिनय का, यानी अभिनय का जो कैरियर था, अ, जो संक्षिप्त कैरियर था, इस तरह उसका अंत हो गया। द लीगल एडवाइज़र, और जो कानूनी सलाहकार था, यानी हमारा जो सुब्बू था, who was also a member of the story department, जो कि उस स्टोरी डिपार्टमेंट का एक सदस्य भी था, उस कहानी विभाग का एक मेंबर भी था, had unwittingly brought about the sad end. तो इस तरह उसने अविवेकपूर्ण तरीके से उस अभिनेत्री के सैड एंड तक पहुंचाने में, अ, जो है अपनी भूमिका अदा की, यानी उस अभिनेत्री के दुखद अंत तक पहुंचाने में। हालांकि उसने मन में उसके ऐसी कोई बात नहीं थी कि वो उस अभिनेत्री का कैरियर ख़राब करना चाहता था, लेकिन ये सब कुछ अपने आप अनविटिंगली हो गया, अविवेकपूर्ण तरीके से हो गया, अनजाने में हो गया।
While every other member of the department wore a kind of uniform, जबकि उस डिपार्टमेंट का यानी उस स्टोरी डिपार्टमेंट का प्रत्येक व्यक्ति एक विशेष प्रकार की यूनिफॉर्म पहनता था। A kind of uniform, uniform मतलब पोशाक, यानी विशेष प्रकार की पोशाक पहनते थे स्टोरी डिपार्टमेंट के लोग। किस तरह की पोशाक पहनते थे? खादी धोती, एक तो खादी की धोती पहनते, with a slightly oversized and clumsily tailored white khadi shirt, और इसके अलावा खादी की धोती के ऊपर वो एक अनाड़ीपन से सिली हुई, क्लमसीली टेलर्ड का मतलब अनाड़ीपन से सिली हुई, जैसे कोई अनाड़ी टेलर सिलता हो तो इस तरह की सिली हुई सफ़ेद खादी की शर्ट पहनते थे, ओवर साइज्ड यानी ढीली ढाली, स्लाइटली ओवर साइज्ड यानी थोड़ी सी ढीली, थोड़ी सी ओवर साइज, जिसकी साइज ज़रा ज़्यादा हो उसको कहते हैं हम over size. The legal adviser wore pants and a tie and sometimes a coat that looked like a coat of mail. जबकि ये लीगल एडवाइज़र जो कि उस स्टोरी डिपार्टमेंट का एक मेंबर भी था, वो उनसे भिन्न अलग तरह की ड्रेस पहनता था, अलग तरह की उसकी यूनिफॉर्म थी। वो पैंट के साथ टाई पहनता था और कभी-कभी एक कोट भी पहनता, और वो कोट कैसा लुक करता था, कैसा दिखाई देता था, like a coat of mail, एक कवच की तरह। Often he looked alone and helpless, a man of cold logic in a crowd of dreamers. और ये व्यक्ति यानी ये जो लीगल एडवाइज़र था, जो यानी ये सुब, जो ये आ, सुब्बू जो था, वो प्राय, ऑफन यानी प्राय, लुक्ड दिखाई देता था, अलोन अकेला, एंड हेल्पलेस असहाय। और ए मैन एक इस तरह का आदमी आ, जिसके लॉजिक बहुत कोल्ड थे, बहुत रूखे तर्क थे, in a crowd of dreamers, स्वप्न दृष्टाओं की भीड़ के अंदर। क्राउड ऑफ ड्रीमर्स, ड्रीमर्स का मतलब होता है स्वप्न देखने वाले लोग, यानी स्वप्न दृष्टा। A neutral man in the assembly of Gandhi teas and khadi teas, कहने का मतलब गांधीवादियों और खादीवादियों की भीड़ में एक तटस्थ व्यक्ति, न्यूट्रल, न्यूट्रल का मतलब तटस्थ, जो किसी का भी पक्ष नहीं ले, उसे हम कहते हैं neutral. A neutral man, assembly यानी भीड़, गांधी टीज यानी गांधीवादी और खादी टीज यानी खादीवादी, जो खादी के कपड़े पहनते हैं। Like so many of those who were close to boss, like so many of those, उन बहुत सारे व्यक्तियों की तरह, who were close to the boss, जो बॉस के बहुत करीब थे। He was allowed to produce a film, उसको भी अलाउ किया गया टू प्रोड्यूस, बनाने के लिए, ए फिल्म, एक फिल्म, यानी उसको भी एक फिल्म, अ, निर्माण करने के लिए अलाउ किया गया।
And though a lot of raw stock and pancake were used on it, और बावजूद इसके बहुत सारे पैनकेक और बहुत सारा रॉ स्टॉक, बहुत सारा कच्चा माल खर्च करने पर भी not much came of the film, film का कुछ भी ज़्यादा नहीं हुआ। कहने का मतलब उसकी जो फिल्म बनाने को दी गई वो फिल्म शायद पूरी नहीं बनी या वो असफल हो गई। देन वन डे, तब एक दिन, the boss close down, boss ने क्लोज कर दिया यानी बंद कर दिया द स्टोरी डिपार्टमेंट, कहानी विभाग को। एंड दिस वाज परहैप्स, और संभवतया ये द ओनली इंस्टेंस, अकेला उदाहरण था। इंस्टेंस का मतलब उदाहरण, इन ऑल ह्यूमन हिस्ट्री, पूरे मानव इतिहास में, ह्यूमन हिस्ट्री मानव इतिहास, वेयर ए लायर, जहाँ एक वकील लॉस्ट हिज जॉब, जहाँ एक वकील ने अपना जॉब खो दिया, अपना काम जो है, अ, खो दिया, because the poets were asked to go home, क्योंकि poets से, पोइट यानी कवि, यानी कवियों से घर जाने के लिए कह दिया गया था। Gemini Studios was the favourite haunt of poets like S D S Yogiar, Sangu Subramaniam, Krishna Shastri and Harindranath Chattopadhyay. यानी ये जो जेमिनी स्टूडियो था वो फेवरेट हांट था, यानी एक बहुत ही प्रिय जगह थी। फेवरेट यानी प्रिय, हांट यानी जगह या स्थान, ऑफ poets कवियों का, यानी बहुत सारे कवियों की ये जेमिनी स्टूडियो एक प्रिय जगह थी। कौन-कौन से कवियों की, किस तरह के कवियों की, like S D S Yogiar, Sangu Subramaniam, Krishna Shastri and Harindranath Chattopadhyay. It had an excellent mess, यहाँ जेमिनी स्टूडियो के अंदर एक एक्सीलेंट मेस था, यानी बहुत ही शानदार एक भोजनालय था, विच सप्लाइड गुड कॉफ़ी, जहाँ बहुत अच्छी कॉफ़ी मिलती थी, at all times of the day and for most part of the night, दिन में लगभग हर समय और रात में भी कई समय तक, यानी बहुत सारे समय तक यहाँ पर कॉफ़ी मिलती थी। Those were the days when Congress rule meant prohibition, ये वो दिन थे जब कांग्रेस रूल का अर्थ होता था मद्य निषेध, prohibition. And meeting over a cup of coffee was rather satisfying entertainment, कि उन दिनों कांग्रेस शासन का अर्थ होता था मद्य निषेध तथा कॉफ़ी के लिए, यानी कॉफ़ी के कप पर मिलना संतोषजनक मनोरंजन होता था। Barring the office boys and a couple of clerks, everybody else at the studios radiated leisure, a prerequisite for poetry. Barring the office boys and couple of clerks, a couple of clerks का मतलब यानी दो एक बाबुओं को छोड़ करके और कुछ ऑफिस बॉयज़ को छोड़ करके, एवरीबॉडी एल्स यानी प्रत्येक व्यक्ति, एट द स्टूडियोज़, स्टूडियो के अंदर यानी स्टूडियो में काम करने वाले दो एक बाबुओं को छोड़ करके और ऑफिस बॉय को छोड़ करके जो हर एक आदमी था वो रेडिएटेड लीजर, कहने का मतलब आराम महसूस करता था। कुछ बाबुओं को, कुछ ऑफिस बॉय को छोड़ करके इस जेमिनी स्टूडियो में बहुत सारे जो लोग थे वो लेजर का अनुभव करते थे। और ये लेजर क्या है? A prerequisite for poetry, ये कविता करने की पूर्व शर्त होती है। प्री रिक्विजाइट का मतलब होता है पूर्व शर्त। Most of them wore khadi and worshipped Gandhi ji, और इनमें से अधिकांश लोग खादी के कपड़े पहनते थे एंड वर्शिप्ड गांधी जी, और गांधी जी की प्रशंसा करते थे, पूजा करते थे। बट बियॉन्ड दैट, लेकिन इसके परे, that they had not the faintest appreciation, उनके अंदर बिल्कुल थोड़ी सी भी समझ नहीं थी, फेंटेस्ट यानी बहुत कम, फॉर पॉलिटिकल थॉट, राजनीतिक विचारों की, ऑफ एनी काइंड, किसी भी प्रकार के, यानी किसी भी प्रकार के राजनीतिक विचारों की उन लोगों के अंदर थोड़ी सी भी समझ नहीं थी। नेचुरली, स्वाभाविक रूप से, they were all averse to the term communism. इसका मतलब स्वाभाविक रूप से ये बात थी कि ये सारे के सारे लोग जो गांधी जी को मानते थे, गांधी जी की प्रशंसा करते थे, ये सब कम्युनिज्म के बिल्कुल खिलाफ थे, यानी समाजवाद के बिल्कुल खिलाफ थे। एक communist was a godless man, एक कम्युनिस्ट व्यक्ति ईश्वर विहीन व्यक्ति होता है, यानी वो ईश्वर को नहीं मानता। He had no filial और कॉन्जुगल लव, ऐसे आदमी के अंदर यानी एक कम्युनिस्ट के अंदर किसी भी तरह का फिलियल या कंजुगल लव नहीं होता। कहने का मतलब फिलियल का मतलब माता पिता के प्रति प्रेम और कंजुगल का मतलब होता है पत्नी के प्रति प्रेम। यानी ऐसा व्यक्ति जो एक कम्युनिस्ट होता है उसके अंदर न तो अपने माँ बाप के प्रति न अपनी पत्नी के प्रति किसी भी तरह का प्रेम नहीं होता। He had no compunction about killing his own parents और his children. ऐसा व्यक्ति बिल्कुल उसके अंदर किसी भी तरह का कंपक्शन नहीं होता, मतलब हिचकिचाहट नहीं होती about killing his own parents, अपने माँ बाप को मारने में, और his children या अपने बच्चों को मारने में। यानी ऐसा व्यक्ति इतना निर्दयी होता है कि वो अपने माँ बाप को या अपने बच्चों को मारने में जरा सा भी नहीं हिचकता।
He was always out of cause and spread unrest. इस तरह का आदमी हमेशा स्प्रेड अनरेस्ट एंड वायलेंस, हमेशा अशांति फैलाता है। स्प्रेड यानी फैलाता है, अनरेस्ट यानी अशांति, एंड वायलेंस और हिंसा, यानी इस तरह का आदमी हमेशा अशांति फैलाता है, हिंसा फैलाता है। Among innocent and ignorant people, किन लोगों के बीच में? इनोसेंट लोगों के बीच में, यानी निर्दोष लोगों के बीच में। Such notions which prevailed everywhere else in South India, ऐसे नोशंस, नोशंस का मतलब विचार, तो इस तरह के विचार विच प्रीवेल्ड जो फैले हुए थे, एवरीवेयर हर जगह, एवरीवेयर एल्स हर जगह, in South India at that time उस वक्त, उस वक्त इस तरह के विचार जो है साउथ इंडिया में यानी दक्षिणी भारत में हर जगह फैले हुए थे। Also naturally floated about vaguely among the khadi clad poets of Gemini Studios. तो इस तरह के विचार स्वाभाविक रूप से, अस्पष्ट रूप से, वैग्यूली यानी अस्पष्ट रूप से खादी पहनने वाले जो कवि थे जेमिनी स्टूडियो वाले, उनके मध्य में भी जो है आ पहुँचे। Evidence of it was soon forthcoming. Evidence, evidence का मतलब प्रमाण या सबूत, बात के जो सबूत हैं वो कुछ ही मतलब बहुत जल्दी ही मिल गए। Evidence of it was soon forthcoming, यानी इस तरह के जो एविडेंस जो है इसके, यानी इसके जो सबूत हैं वो बहुत जल्दी ही मिल गए। तो प्यारे बच्चों, dear students, that's all for today. See you again in next video. Till then keep watching my videos, have a nice time. Thank you very much for watching.